Namskar Dosto, आज के इस video में हम आपको बताएंगे कि Easy Translate एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि Easy Translate एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Easy Translate एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको Easy Translate एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको 62 रिव्यू देखने को मिल जाती है, 3+ रेटेड देखने को मिल जाती है और 10T+ downloading देखने को मिल जाती है। और इस एप्लीकेशन को 4.8 स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद गाइस जहां पर आप देख सकते हैं, इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आपको Easy Translate एप्लीकेशन को ओपन करना है। Easy Translate एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस जहां पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Easy Translate एप्लीकेशन ओपन हो रही है। और गाइस जहाँ पर आपको कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको OCR का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ट्रांसलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और गाइस यहाँ पर आपको VPN का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप किस लैंग्वेज से किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं इंग्लिश के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने फ़िलहाल इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट किया है। इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं हिंदी के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। हिंदी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग अलग लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। तो गाइस यहाँ पर मैंने हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट किया है। यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप जो भी ट्रांसलेट करना चाहते हैं वो यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ where are you, where are you type करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है।
ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इंग्लिश में टाइप किया था वेयर are you और हिंदी में ट्रांसलेट हो चुका है आप कहाँ हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप जिस भी सेंटेंस का ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस सेंटेंस को यहाँ पर आप टाइप करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको OCR का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर OCR के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस भी सेंटेंस या पैराग्राफ का ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस सेंटेंस या पैराग्राफ का फोटो क्लिक करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको VPN का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप Easy Translate एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट करना चाहते हैं, VPN server को अपने मोबाइल में कनेक्ट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको स्मार्ट फास्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कनेक्शन रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर VPN server अपने मोबाइल में कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Easy Translate एप्लीकेशन में फास्टेस्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप फास्टेस्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट करने के बाद उसे यूज करने के बाद उसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको टिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर VPN server अपने मोबाइल में डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है। ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्रॉस के ऑप्शन पर क्लिक करना है और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर VPN server अपने मोबाइल में डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Easy Translate एप्लीकेशन में VPN server को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऊपर की ओर सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको contact us, privacy policy, share, upgrade का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Easy Translate एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी।